जैसा कि आप जानते हैं कि पिछले वर्ष की भांति इस बार भी आ, हाई स्कूल के मैदान डुमरी में झारखंडी भाषा खतियान संघर्ष समिति के बैनर तले जबर करम अखड़ा का आयोजन 23 सितंबर 2023 को किया जाएगा। जैसे कि आप लोग को पता है कि हम लोग राढ़ सभ्यता के, राढ़ संस्कृति के, राढ़ माटी के, राढ़ वंशज के राढ़ लोग हैं। वही राढ़ संस्कृति राढ़ माटी से धीरे धीरे लुप्त होती जा रही थी। तो लुप्त होने के कारण उसी राढ़ संस्कृति को बचाने के लिए हम लोगों ने उलगुलान 3.0, जिसमें से सामाजिक उन्नति, आर्थिक उन्नति और सांस्कृतिक उन्नति को शामिल किया था। सांस्कृतिक उन्नति में हमें अपने संस्कृति को उत्थान या अपने संस्कृति का विकास कैसे करना है उसको शामिल किया था। तो उसी को विकास को आगे बढ़ाते हुए इसी क्रम में हम लोगों ने ये डेढ़ दो सालों से आ, करम परब, टुसु परब और भी सोहराय परब जैसे मनाने का हम लोग मनाए हैं और आगे भी इसी तरह मनाते रहेंगे, ताकि हमारी आने वाली पीढ़ी हमारी संस्कृति को, हमारी भाषा को जान सके, समझ सके कि हमारी परंपरा और हमारी संस्कृति कितना महान है। क्योंकि कभी भी जब छोटे-छोटे स्तर पर अगर कार्यक्रम होते हैं या छोटे-छोटे स्तर पर त्योहारों को मनाया जाता है तो एक बच्चों के मानसिकता में ये बैठ जाता है कि हमारा त्यौहार, हमारा पर्व, हमारी भाषा छोटा है, इसलिए लोग उससे धीरे-धीरे कटते चले जाते हैं। तो उसी को अगर हम बृहद रूप में करके दिखाते हैं तो उनका एक आकर्षण होता है, उनको एक सीखने का मौका मिलता है कि हमारी संस्कृति, हमारी भाषा कितना महान है। तो उसी संस्कृति, उसी भाषा को बचाने के लिए, उसी लोकगीत को, उसी लोक नृत्य को बचाने के लिए हम लोगों ने पिछले वर्ष विराट करम अखड़ा का आयोजन किया था, जिसको इस वर्ष बदलकर जरब, जबर करम अखड़ा किया गया है। जबर करम अखड़ा मतलब भव्य, विशाल, एक बहुत बड़ा अखड़ा सजाया जाएगा। जैसे कि पिछले वर्ष आप लोगों ने देखा होगा कि एक बहुत बड़ा करम अखड़ा बनाया गया था, जिसमें से लाखों की संख्या में लोग इस डुमरी के ऐतिहासिक मैदान में जुटे थे और उसकी एक गवाह बने थे, उस संस्कृति का गवाह बने थे, जो पूरा झारखंड में एक हलचल का विषय रहा था कि इतना भव्य कार्यक्रम कभी करम का नहीं हुआ था। बस उसी तरह से हम लोग एक डुमरी के मैदान में भव्य कार्यक्रम करेंगे, जिसमें से मुख्य अतिथि जो हमारे रहेंगे वो झारखंडी भाषा खतियान संघर्ष समिति के जो केंद्रीय अध्यक्ष हैं tiger jairam mahato उपस्थित रहेंगे और अपने वक्तव्य का मात्र 10 मिनट वो अपनी संस्कृति के बारे में और अपनी भाषा के बारे में उस दिन बताएंगे। तो अब इसमें नियमावली है, जो प्रस्ताव पारित हुए हैं उसमें प्रस्ताव पारित हुए ये है कि कर्मा हम लोग हमेशा उच्चारण करते हैं, जबकि कर्मा इसका सही रूप नहीं है, करम सही रूप है। जैसे रामदेव है, उसमें अगर आकार लगा देते हैं रामदेवा हो जाता है, उनका गलत हो जाता है। यानी राम है तो उसमें आकार लगा देते हैं रामा हो जाता है। उसी तरह से कर्मा, कर्मा नहीं होता है, कभी भी उच्चारण कीजिए तो करम में कीजिए।
दूसरा ये हमारा प्रस्ताव पास हुआ है कि जो भी लोक नृत्य करने आएंगे और लोकगीत गाने आएंगे उनका लिस्ट हमें एक सप्ताह पहले इस बार मिलना चाहिए, क्योंकि पिछली बार लिस्ट नहीं मिल पाने के कारण जब सब लोग पहुंचे उसके बाद नाम लिखाने का, अपने टीमों का नाम लिखाना शुरू किए थे, जिसके कारण हमारा बार्गेनिंग हो गया था और विवाद हो जाने के कारण हम बहुत सारे टीमों का उसमें स्थान नहीं दे पाए थे। तो जो, जो पहले लिस्ट दे चुके होते हैं उनको भी हम स्थान नहीं दे पाते हैं। तो इस बार जितने भी साथी हमें सुन रहे हैं या देख रहे हैं, अगर किन्हीं को पार्टिसिपेट करना है किसी पंचायत का, और जो नृत्य दल बनेगा या संगीत का दल बनेगा, लोक, लोकगीत का जो दल बनेगा वो पंचायत स्तरीय बनेगा। पंचायत स्तरीय में कम से कम दस बच्चियां या दस महिलाएं कम से कम होना चाहिए उसमें। और तीसरा जो पास हुआ है कि वो पारंपरिक ड्रेस में होना चाहिए, पारंपरिक साड़ी में होना चाहिए, पारंपरिक गमछा में होना चाहिए, उसका एक ड्रेस कोड होना चाहिए, जैसे आ, लाल पट्टे वाला साड़ी हो या हरा पट्टे वाली साड़ी हो या पीला साड़ी हो, इस तरह का प्रस्ताव होना, आ, उसमें साड़ी में आना होगा उन महिलाओं को जो पार्टिसिपेट करेंगे। और जो पुरुष रहेंगे उसको अगर होगा तो हरा गमछा, पीला गमछा और जो भी सांस्कृतिक गमछा है झारखंड का उसको लेकर आ सकते हैं। ये तीसरा प्रस्ताव है। चौथा प्रस्ताव है कि आने जाने के क्रम में हमें आ, हमारी टीम जाएगी, आपके पंचायत में जाएगी, उस पंचायत में आपको कुछ सहयोग भी करना है और प्रचार के माध्यम से अपने आप में प्रचार करना है, अपने आसपास के लोगों को बताना है कि झारखंडी भाषा खतियान संघर्ष समिति पिछले वर्ष की भांति इस वर्ष भी कर्म कर रही है। उसके बाद जो भी महिलाएं आएंगे और जो भी बच्चियां आएंगी, कोशिश करें कि हमारी कमेटी इसके लिए जो नाम देंगे हो सके तो उनके गार्जियन उनके साथ आएं, ताकि अपनी बच्चियों को कार्यक्रम खत्म होने के बाद वो अपने साथ लेके जाएं। जैसे पिछले वर्ष की भांति कोई विवाद नहीं था, किसी प्रकार की कोई आपत्तिजनक कार्य नहीं हुआ था, तो उसी तरह से हम लोग चाहते हैं कि फिर से उनके गार्जियन उनके साथ आएं और जैसे ही कार्यक्रम खत्म होता है वो अपनी बच्चियों को अपने साथ वापस लेते चले जाएं। तो याद रखिए फिर से एक बार, कार्यक्रम है, स्थान है डुमरी हाई स्कूल के मैदान में, दिनांक है तेईस सितंबर 2023 के, समय रहता है दस बजे। सभी नहीं है अपन संस्कृति के बचवे खातिर, अपन भाषा के बचवे खातिर, अपन लोक नृत्य के बचवे खातिर, अपन लोकगीत के बचवे खातिर ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में तेईस सितंबर 2023 के डुमरी मैदान पहुँचे। धन्यवाद, जोहार, जय झारखंड।